अब बात करेंगे यहाँ पर Blogger की सेटिंग कौन सी इंपॉर्टेंट है Adsense approval के लिए, ठीक है। मैंने Blogger के कोर्स के अंदर Blogger की कंप्लीट सेटिंग बताई है, पर इसके अंदर इंपॉर्टेंट सेटिंग कौन सी है एडसेंस के लिए वो हम देखेंगे। तो आपको जाना है Blogger के सेटिंग के अंदर और यहाँ पर सबसे पहला टाइटल जो हमने ऑलरेडी कीवर्ड रिसर्च करके हमारे ब्रांड नेम को यहाँ पर ऐड कर दिया है, ठीक है। अब हम डिस्क्रिप्शन की तरफ बढ़ेंगे और ये जो पार्ट है वो एडसेंस को काफ़ी कनेक्टेड है। अब ये पार्ट क्यों इतना कनेक्टेड है, यहाँ पर आप देख सकते हो 500 कैरेक्टर्स के ऑप्शन दिया है। मतलब आपको एक अच्छा सा स्टोरी लाइन लिखनी है आपके पूरे के पूरे ब्लॉग के बारे में और यहाँ पर आपको डाल देनी है कि आपका ब्लॉग किस टाइप का है, आपके ब्लॉग के अंदर कंटेंट किस टाइप के होते हैं, ठीक है, आप कौन से यूज़र को ढूंढते हो जिन्हें ये आप प्रोवाइड करते हो। तो ये डिस्क्रिप्शन ऑप्शंस आपको दो मिलेंगे, एक ये वाला डिस्क्रिप्शन हो गया और एक नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको एक मेटा डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन मिलेगा, ये वाला एनेबल सर्च डिस्क्रिप्शन। अब ये दोनों में क्या डिफरेंस है वो सबसे पहले समझ लो। तो सबसे पहला वाला जो डिस्क्रिप्शन है इसके अंदर स्टोरी लाइन लिखी जाती है, ये आपका मेटा डिस्क्रिप्शन नहीं है। मेटा डिस्क्रिप्शन किसे कहते हैं, अगर मैं यहाँ पर जाता हूँ और मैं सर्च करता हूँ Valtara Explainer, ठीक है, मैंने सर्च किया। अब यहाँ पर आप देख सकते हो मेटा डिस्क्रिप्शन इसे कहते हैं, नीचे शो होता है, ठीक है। पर ये वाला जो डिस्क्रिप्शन है जो मैं आपको बता रहा हूँ जिसके अंदर 500 कैरेक्टर मेंशन करने हैं, ये बेसिकली रॉबर्ट्स के डिस्क्रिप्शंस होते हैं। पूरी की पूरी स्टोरी लाइन आप अपने डेस्कटॉप के ऊपर शो कर सकते हो और रॉबर्ट्स को भी यहाँ पर दिखा सकते हो। तो ये आपको ज़रूर मेंशन करनी है Blogger के अंदर, पर काफ़ी अच्छे से आपको लिखना है आपके ब्लॉग के बारे में, हर एक डिटेल्स आपको यहाँ पर फिल करनी है। तो डिस्क्रिप्शन यहाँ पर कवर कर लिया हमने। अब यहाँ पर आप देख सकते हो गूगल एनालिटिक्स। भाई गूगल एनालिटिक्स ये कौन सा ऑप्शन है? तो ये ऑप्शंस एडसेंस को बताता है कि आपके वेबसाइट के ऊपर कितना ट्रैफिक आता है। अगर ये ऑप्शंस आपने नहीं एनेबल किया या ये अकाउंट आपने नहीं क्रिएट किया तो भाई भूल जाओ Adsense approval, क्योंकि एडसेंस की एक पॉलिसी ऐसी है जिसके अंदर लिखा गया है कि आपके ब्लॉग वेबसाइट के ऊपर एक से दो हज़ार का ट्रैफिक मिनिमम आना चाहिए। देखो इनकी जो साइकिल है वो कैसी है वो आपको सबसे पहले समझनी है, कैसे होती है। सबसे पहले तो आपके वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक आएगा, ठीक है, तभी आप अर्निंग करोगे। ये हमारा सोर्स हो गया। पर उनका सोर्स कैसे है? तो उनका सोर्स ऐसा है, उनके पास कुछ लोग आते हैं जो उनको पैसे देते हैं और उसमें वो क्या करते हैं, उन लोगों की कुछ कंटेंट लेके हमारे वेबसाइट के ऊपर शो करते हैं, ठीक है, और उसमें से कुछ पैसे हमें वो देते हैं। पर अगर हमारे Blogger वेबसाइट के ऊपर कुछ ट्रैफिक ही नहीं है तो उनकी ऐड कौन देखेगा, ठीक है। अगर कोई ऐड देखेगा ही नहीं तो आपको वो अप्रूवल देंगे क्यों, क्योंकि आपके पास ट्रैफिक ही नहीं है। तो इसके लिए उनकी पॉलिसी के अंदर मेंशन किया है एक से दो हज़ार मिनिमम ट्रैफिक आपके वेबसाइट के ऊपर आना चाहिए, तभी आपको Adsense approval मिलेगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, तभी आप अप्लाई करो जब आपके Blogger वेबसाइट के ऊपर एक से दो हज़ार का ट्रैफिक आए, ठीक है। सो गूगल एनालिटिक्स का पार्ट उसी टॉपिक से रिलेटेड है, तो आपको ये अकाउंट क्रिएट करना है। काफ़ी सिंपल है यार, क्या करना है बस मैं आपको एक एग्जांपल के लिए दिखा देता हूँ। आपको टाइप करना है गूगल, उसके बाद में यहाँ पर एनालिटिक्स करके टाइप करना है, ठीक है। ओके, जब फर्स्ट वाली वेबसाइट है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और सबसे पहले तो यहाँ पर गेट स्टार्टेड टुडे के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। जब आपके पास इस टाइप का एक पेज आ जाएगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पर स्टार्ट के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। अब ये जो फाइव ऑप्शंस है इन्हें आपको क्रॉस कर लेना है। अब कैसे, तो सबसे पहले आपके अकाउंट का जो नेम है, मतलब आपके वेबसाइट का जो नेम है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। जैसे मैं यहाँ पर डाल देता हूँ वल्तारा टोटो, ठीक है। यहाँ पर मूवीज़ नहीं डालता हूँ, नहीं तो वो साला मेरा बैंड कर देगा, ठीक है। सो यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया वल्तारा टोटो। उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हो गूगल प्रोडक्ट्स एंड सर्विस, तो इसे अगर आपको टिक करना है तो कर सकते हो, नहीं तो छोड़ दो। फिर नेक्स्ट बटन के ऊपर क्लिक करूंगा। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, प्रॉपर्टी नेम तो सेम टू सेम वही है, वल्तारा टोटो, मतलब आपके मूवीज का नेम डाल दो, अरे सॉरी आपके वेबसाइट का नेम ऐड करो यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ से हमें हमारी कंट्री चॉइस करनी है, जिस भी कंट्री में आप रहते हो उस कंट्री को आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ से टाइम टेबल सेलेक्ट करो, फिर यहाँ से करेंसी सेलेक्ट करो। तो हम यहाँ पर इंडिया से हैं तो हम इंडिया को यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट बटन के ऊपर मैं क्लिक करूँगा। अब बिजनेस डिटेल्स, तो यहाँ पर मैं स्मॉल रखूँगा, आपको जो ऑप्शन सही लगे वो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो। ऊपर यहाँ पर इंडस्ट्री, तो आप अपने हिसाब से चॉइस करो, मैं यहाँ पर फिलहाल डेमो के लिए इसे चॉइस कर लेता हूँ। नेक्स्ट बटन के ऊपर क्लिक करना है, जनरेट लीड बटन के ऊपर क्लिक करूँगा। आप हर एक इसके ऊपर भी ऐसे टिक मार्क कर सकते हो, ठीक है, पर मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप इसके ऊपर ही करो। फिर यहाँ पर क्रिएट के ऊपर क्लिक करना है आपको और यहाँ से वापस कंट्री सेलेक्ट करनी है, मैं इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ।
ठीक है। और यहाँ पर उनकी टर्म एंड कंडीशन को आपको ओके कर देना है और यहाँ पर एक्सेप्ट कर देना है, ठीक है। हो गया आपका यहाँ पर अकाउंट क्रिएट। और बस आपको यहाँ पर क्या करना है, वेब को सिलेक्ट करना है, ठीक है। और यहाँ से आपको एक आईडी मिलेगी और वो कैसे मिलेगी तो मैं आपको बताऊंगा। आपके वेबसाइट का यूआरएल कॉपी करना है यहाँ से। सो यूआरएल कॉपी किया और हम आएंगे वापस यहाँ पर, यहाँ पर वेबसाइट यूआरएल डालेंगे। पीछे के यहाँ पर एच टी टी पी एस को आपको हटा देना है, ठीक है, ये हटा देना है, ओके। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर वेबसाइट नेम दे देना है। जैसे मैं यहाँ पर वेबसाइट नेम देता हूँ, ठीक है। और बस क्रिएट स्ट्रीम बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो आपको कोड मिलेगा आप देख सकते हो, ठीक है। मेजरमेंट कर आईडी करके यहाँ पर शो होगा, आपको इसे कॉपी करना है और सीधा Blogger के ऊपर आना है। यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर उस आईडी को डाल के यहाँ से सेव कर लेना है। तो ये ऑप्शन भी यहाँ पर आपका फिक्स हो चुका है। अब आपको यहाँ पर Adsense approval मिलेगा और अगर आपको अपने वेबसाइट का रियल ट्रैफिक देखना है तो यहाँ पर आके आप देख सकते हो। यहाँ पर आओ और इसे आप नेक्स्ट करो, यहाँ पर आप कंटिन्यू टू होम करो और आप यहाँ से लाइव अपने हर एक चीज़ को यहाँ से देख सकते हो। यहाँ पर आप टिक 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 करो और सेव कर दो, <laughs> ठीक है। तो रियल टाइम आप यहाँ से देख सकते हो कि आपकी वेबसाइट के ऊपर कहाँ से ट्रैफिक आ रहा है। तो इस हिसाब से आप एनालिटिक्स का अकाउंट क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। सो इसे मैं करता हूँ कट, हमारा टॉपिक वही तक था, ठीक है, ओके। उसके बाद में फेव आइकॉन का जो ऑप्शन है ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Adsense approval के लिए, ठीक है। इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और फेव आइकॉन कहाँ से आपको लेना है, कैसे लेना है, तो बहुत ज़्यादा इजी है यार। आपको गूगल के ऊपर जाना है और यहाँ पर आपको डाल देना है फेव आइकॉन, ठीक है। और यहाँ पर फर्स्ट वाली वेबसाइट मिलेगी आपको, ये सबसे फर्स्ट वेबसाइट आती है, इसके ऊपर क्लिक करो और यहाँ पर कन्वर्ट और एक जनरेटर का बटन है, तो आपको जनरेटर के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। और जो भी आपकी वेबसाइट का फर्स्ट लेटर है उसे डाल दो, जैसे मेरा Valtara है, ठीक है, या मेरा एम है तो मैं एम को डालूंगा और यहाँ से आप उसे डिज़ाइन कर सकते हो। मैं आपको दिखा रहा हूँ खाली, और डाउनलोड करना है यहाँ से, तो वो फाइल यहाँ पर डाउनलोड हो चुकी है। मैं उस फाइल के ऊपर जाऊँगा और यहाँ से उसे हैशटैग करूँगा, ठीक है। हैशटैग किया मैंने। अब हम क्या करेंगे, हमारे वेबसाइट के ऊपर जाएंगे, ठीक है, और यहाँ से उस इमेज को मैं सिलेक्ट करूँगा, जैसे ये वाला था वो फोल्डर। और कौन सी साइज़ लेनी है आपको, तो यहाँ पर 32 बाई 32 ले सकते हो आप, ठीक है, या आप 512 से 512 ले सकते हो। तो मैं ये लेता हूँ फेव आइकॉन और यहाँ से ओपन कर लेता हूँ, तो यहाँ पर वो इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। और इसे आपको सेव कर देना है।
ठीक है, अब इसे टाइम जाएगा, थोड़ा सा थोड़ा सा टाइम लगेगा उसे सेव होने में। अब यहाँ से आपको नीचे आना है, फेव आइकॉन यहाँ से आपने सेव कर लिया, नीचे आओ और नीचे आना है मेटा Tag. मैंने मेटा Tag के बारे में आपको स्टार्टिंग में ही कहा था कि मेटा Tag क्या है, तो इसे आपको ज़रूर एनेबल करना है। जो भी आप पोस्ट लिखते हो तो उस पोस्ट के अंदर सर्च डिस्क्रिप्शन शो होना चाहिए। अगर इसे अगर हम बंद रख देते हैं तो पोस्ट सेक्शन में मैं जाके आपको दिखा देता हूँ सबसे पहले, ठीक है। जैसे हम पोस्ट सेक्शन में गए और यहाँ पर एक न्यू पोस्ट मैंने क्रिएट किया, जैसे एग्जांपल के लिए हम यहाँ पर देख लेते हैं न्यू पोस्ट, ठीक है, एक्स वाई जेड करके मैंने यहाँ पर एक न्यू पोस्ट क्रिएट किया। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपको सर्च डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन नहीं मिलेगा, ठीक है। आप यहाँ पर देखते हो लेबल है, पब्लिश है, फिर यहाँ पर परमालिंक है और यहाँ पर लोकेशन है और ऑप्शंस है। इसके अंदर आपको सर्च डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन नहीं मिलेगा। पर अगर हम यहाँ से बैक आ जाते हैं और सेटिंग के ऊपर क्लिक करके मेटा Tag को हम यहाँ से ऑन कर लेते हैं, ये वाला ऑन किया, अब यहाँ पर सर्च डिस्क्रिप्शन दिखना शो हो जाएगा। यहाँ पर मैं जाता हूँ वापस, अब यहाँ पर देख सकते हो आप सर्च डिस्क्रिप्शन शो हो रहा है, जिसके अंदर हम इस पोस्ट का डिस्क्रिप्शन ऐड कर सकते हैं। अब हर एक पोस्ट अलग-अलग टॉपिक के ऊपर होगी तो सबका अलग-अलग डिस्क्रिप्शन होगा और Adsense की ऐड हर एक पोस्ट के अंदर शो होगी। तो इसके लिए इंपॉर्टेंट है कि पोस्ट का डिस्क्रिप्शन भी होना चाहिए और इसके लिए इंपॉर्टेंट होता है पोस्ट का डिस्क्रिप्शन। सो इस तरह से आप सर्च डिस्क्रिप्शन यहाँ पर ऐड कर सकते हो सेटिंग से, ठीक है। और यहाँ पर मैंने इसे ऑन कर लिया। अगर आपको अच्छा सा डिस्क्रिप्शन लिखना है तो आप चैट जीपीटी से लिख सकते हो। तो यहाँ पर आपको एक अच्छा डिस्क्रिप्शन ऐड कर लेना है, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन कैसे लिखते हैं सर, तो भाई बहुत ही ज़्यादा इजी है। चैट जीपीटी आपको ऐसे डिस्क्रिप्शन लिख के देगा, पर उसे आपको सही से एक्सप्लेन करना है अपने वेबसाइट, ठीक है। वेबसाइट के बारे में अच्छे से आप बताओगे, आप वेबसाइट के अंदर क्या प्रोवाइड कर रहे हो, वेबसाइट किस टॉपिक के ऊपर है, तब आपको वो अच्छे से लिख के देगा। और उसे मेंशन करना है आपको 150 कैरेक्टर्स, ओनली 150 कैरेक्टर्स, ठीक है। सो ये इस तरह से आप इस ऑप्शन को ऑन कर सकते हो। अब हम यहाँ से और नीचे आएंगे और जो तीन ऑप्शन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है उन्हें देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले तो स्क्रॉलर एंड इंडेक्सिंग। अगर आपकी वेबसाइट गूगल के अंदर इंडेक्स ही नहीं है तो यार आपको Adsense approval को छोड़ो, आपकी वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक भी नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि वो इंडेक्स नहीं है, ठीक है। तो इंडेक्स करने के लिए सबसे पहले तो आपको यहाँ पर एनेबल कस्टम रोबोट इस ऑप्शन को आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। और यहाँ पर कस्टम रोबोट के अंदर एक Site Map को क्रिएट करके ऐड करना है। आप Site Map कहाँ पर मिलेगा, तो बहुत ही इजी है। आपको क्या करना है, यहाँ पर ऐड करना है Valtara Explainer, ठीक है। और ये मेरे वेबसाइट के ऊपर आपको जाना है और यहाँ पर फ्री एसईओ टूल लिखा है मैंने, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। साइट मैप ऑप्शन के ऊपर जाना है, ये है मेरा एक साइट मैप का टूल। यहाँ पर आपको क्या करना है, अपने वेबसाइट का यूआरएल डाल देना है। जैसे मैं इसे ओपन कर लेता हूँ, इस वेबसाइट का यूआरएल मैंने कॉपी किया यहाँ से, टूल के ऊपर आया और यहाँ पर मैंने यूआरएल डाल दिया, ठीक है। अब यहाँ पर जनरेट साइट मैप के ऊपर क्लिक करो, आपको अपना साइट मैप मिल जाएगा, ठीक है। सो इसे आपको कॉपी कर लेना है और आना है आपके ऑप्शन के ऊपर सेटिंग के अंदर, और यहाँ पर आपको कस्टम रॉबर्ट के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर उसे सबमिट कर देना है। सबमिट किया, सेव करना है यहाँ से। तो फर्स्ट सेटिंग आपकी यहाँ पर होती है कंप्लीट। अब जो ये वाली सेटिंग है एनेबल कस्टम रॉबर्ट, मतलब आप अलाउ कर रहे हो गूगल को कि आपका जो पेज है वो यहाँ पर इंडेक्स कर लेना है आपको, ठीक है। सो कौन कौन सा, तो होम पेज आपको यहाँ पर इंडेक्स करना है, अल करना है और यहाँ पर नो डीपी करना है, सेव करो। उसके बाद में यहाँ पर देखो पोस्ट एंड Tag, ये ऑप्शन आपको ज़रूर अल करना है और नो डीपी कर देना है, ठीक है। सेंटर का जो टॉपिक है वो Tag होते हैं, ठीक है, सर्च पेजेस होते हैं, इन्हें आपको एनेबल नहीं करना है, इन्हें आपको इंडेक्स नहीं करना है, ठीक है, नहीं तो सब कचरा हो जाएगा। तो इसे आपको क्या करना है, नो इंडेक्स कर लेना है और नो डीपी कर लेनी है, ठीक है, बीच वाले को। सो ये हमारी यहाँ पर दो सेटिंग होती है कंप्लीट। अब हम जाएंगे सर्च कंसोल के ऊपर। अब सर्च कंसोल क्या है सबसे पहले वो समझ लो। सर्च कंसोल वो है जहां पर आप हर एक पेजेस को, अपने वेबसाइट को गूगल के अंदर इंडेक्स करने के लिए रिक्वेस्ट करते हो, ठीक है। सो ये वाला पेज आपके सामने सबसे पहले आ जाएगा। आपको वेरीफाई कर लेना है अपने वेबसाइट को सबसे पहली चीज़ तो। तो आपको अपने वेबसाइट का यूआरएल यहाँ से कॉपी करना है और यहाँ पर आपको डालना है। डोमेन नेम अगर आपको करना है तो ये होता है Blogger का पार्ट, ठीक है। तो इसे कैसे कनेक्ट करते हैं, तो मैंने Blogger की एक कंप्लीट वीडियो बनाई है जिसके अंदर मैंने बताया है कैसे डोमेन नेम को वेरीफाई करते हैं, ठीक है। फिलहाल हम इस प्रोसेसिंग के ऊपर हैं तो ये हम सीखेंगे। अगर मेरा बाय डिफॉल्ट यहाँ पर वेरीफाई होता है तो भी मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा। मैं कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करूंगा, मेरा ऑनरशिप डायरेक्टली यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा, ठीक है। मैं डन कर लेता हूँ। मैं डैशबोर्ड के ऊपर आ गया यहाँ पर, ठीक है। मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ आपको कैसे करना है। ओके, आपके सामने कुछ इस तरह का एक पेज आ जाएगा। H T M L tag हो गया, गूगल एनालिटिक्स हो गया, उसके बाद में यहाँ पर एफिलिएट प्रोडक्ट हो गए। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, ये वाला जो एच टी एम एल की फाइल है जिसे आपको वेरीफाई करना है, ठीक है, या एच टी एम एल tag को भी आप कर सकते हो। चलो मैं एग्जांपल के लिए आपको ये Tag वाला दिखा देता हूँ, काफ़ी ईजी है। यहाँ से इस कोड को आपको कॉपी करना है, आना है थीम के अंदर, ठीक है, और यहाँ पर आपको एडिट एच टी एम एल के अंदर जाना है।
ठीक है। और यहाँ पर आप ऊपर देख सकते हो चौथे से पांचवें लाइन में आपको हेड Tag मिलेगा, जिसे मैं जूम करके दिखा देता हूँ। ये वाला हेड Tag, या कंट्रोल एफ करके आप हेड सर्च कर सकते हो, पर ये काफ़ी ईजी है, आपको हेड Tag तुरंत मिल जाएगा। इसके नीचे आपको 2 से 3 बार एंटर कर लेना है और इस कोड को पेस्ट कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर ऊपर सेव कर देना है। तो ये प्रोसेसिंग काफ़ी ईजी है, आपको ये कर लेनी है। यहाँ पर सेव आ जाएगा, सक्सेसफुली अपडेट हो जाएगा, ठीक है, हो गया। मैं इसको छोटा कर लेता हूँ। अब आपको क्या करना है, पीछे आ जाना है, यहाँ से यहाँ पर आना है आपको और इससे इस Tag को वेरीफाई कर लेना है। थोड़ा सा वेट करो। ओके, तो आप देख सकते हो मेरा यहाँ पर H T M L tag verify हो चुका है। सेम टू सेम आप इस फाइल को भी उसी जगह पर जाके वेरीफाई करो, ये भी हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से हमारी ये जो सेटिंग है ये होती है कंप्लीट, जो AdSense से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसे आपको ज़रूर कर लेना है जो सेटिंग मैंने आपको अभी बताई, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट वीडियो की तरफ।